सोमवार दोपहर को भीमताल क्षेत्र के बानना गांव में उस वक्त हड़कंप मच गया जब गांव के समीप स्थित एक खाई में एक युवक के शव को देखा गया। खाई में शव के होने की जानकारी मिलते ही पूरे क्षेत्र में हड़कंप मच गया, जिसके बाद स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना पुलिस और एस डी आर एफ की टीम को दी। एस डी आर एफ टीम ने मौके पर पहुंचकर शव को खाई से बाहर निकाला और उसे पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मिली जानकारी के मुताबिक बीते सोमवार की दोपहर ग्रामीणों द्वारा सड़क से नीचे बासा की खाई में सड़ा गला इंसानी शव मिलने की सूचना पुलिस को दी गई। सूचना मिलने पर थाना अध्यक्ष विमल कुमार मिश्रा के नेतृत्व में रेस्क्यू टीम ने घटनास्थल पर पहुंचकर शव को खाई से बाहर निकाला। शव के खराब हो जाने की वजह से उसकी पहचान उसके कपड़ों से की गई, जिसके आधार पर डमुआडूंगा काठगोदाम निवासी पूरन कुमार ने मृतक युवक की पहचान अपने बाईस वर्षीय बेटे सूरज कुमार के रूप में की। बताया जा रहा है कि मृतक सूरज उन्नीस दिन से घर से लापता चल रहा था और उसकी तलाश उसके परिजन लगातार कर रहे थे। इतना ही नहीं, परिजनों द्वारा सूरज की गुमशुदगी की रिपोर्ट भी काठगोदाम थाने में दर्ज करवाई गई थी। वहीं पुलिस का कहना है कि मृतक की सही से पहचान कराने के लिए शव का डी एन ए करवाया जाएगा और शव के पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही मौत के कारणों का पता चल पाएगा।
होली के अलग अलग रंगों की तरह JJN आपके बीच लाता है अलग अलग तरह की खबरें।
होली के अलग अलग रंगों की तरह JJN दिखाता है अलग अलग संस्कृतियां।
इस होली आपका जीवन भी रंगों से भरा रहे।
होली के अलग अलग रंगों की तरह ही JJN आपको रूबरू कराता है धरातल के अलग अलग रंगों से।
होली के अलग अलग रंगों की तरह JJN आपको मिलाता है अलग अलग किरदारों से।
इस होली आपका और JJN का साथ ऐसे ही बना रहे।
होली के अलग अलग रंगों की तरह ही JJN आपको रूबरू करवाता है जिंदगी की अलग अलग पहलुओं से।
इस होली JJN का वादा है, आपका जीवन निखारेंगे हम।
सच दिखाएंगे, तह तक जाएंगे, नई सोच के साथ देश और प्रदेश संवारेंगे हम।
होली के इस रंग भरे त्योहार में आप सभी को JJN News की पूरी फैमिली की तरफ से हैप्पी होली।